नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास बुलेटिन। Abhi-Abhi खबरों का रुख कर लेते हैं। देश कोरोना महामारी के खिलाफ मजबूती से जंग लड़ रहा है और इसमें वैक्सीन जंग का सबसे बड़ा हथियार भी है। ऐसे में टीकाकरण की रफ्तार और ज्यादा उपलब्धता को लेकर उठ रहे सवालों के बीच देश ने जुलाई महीने का टीकाकरण का लक्ष्य हासिल कर लिया है। जी हां, इसी के साथ ही भारत दुनिया में सबसे ज्यादा टीके लगाने के मामले में दूसरे नंबर पर पहुंच चुका है। ऐसे में जानकारी के मुताबिक शनिवार को रिकॉर्ड सतासी दशमलव आठ लाख खुराक के साथ भारत जुलाई के लिए तेरह दशमलव पाँच करोड़ कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लगाने के अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल रहा है। ऐसे में देश में अब तक सैंतालीस करोड़ लोगों को कोरोना की कम से कम एक डोज दी जा चुकी है। ये नंबर चीन के बाद दुनिया में सबसे ज्यादा है। बता दें, देश में दस करोड़ से ज्यादा लोगों को वैक्सीन की दोनों डोज दी जा चुकी हैं और देश में सबसे ज्यादा टीका लगाने वाले की राज्य की बात करें तो अभी तक महाराष्ट्र की रेस में सबसे आगे चल रहा था, लेकिन अब चार करोड़ से ज्यादा टीके लगाकर यूपी ने महाराष्ट्र को पछाड़ दिया है। ऐसे में बता दें, महाराष्ट्र ने चार करोड़ से ज्यादा खुराक अभी तक लोगों को दी है। हालांकि दोनों डोज देने के मामले में अभी भी महाराष्ट्र आगे है। यहाँ करीब एक करोड़ से ज्यादा लोगों को वैक्सीन की दोनों खुराकें दी जा चुकी हैं। इसके बावजूद भी पश्चिम बंगाल और गुजरात है और इसके बाद आता है यूपी, जहां करीब सतासी से ज्यादा लाख लोग अब तक यूपी पता बता दें पूरी तरह से टीकाकरण करा चुके हैं। तो ऐसे में भारत ने जो लक्ष्य रखा था टीकाकरण के लिए, वो जुलाई के महीने का लक्ष्य पूरी तरह से पूरी सफलता के साथ भारत ने हासिल कर लिया है। जम्मू कश्मीर में अब पत्थरबाजों को पासपोर्ट और सरकारी नौकरी नहीं मिल सकेगी। जी हां, पुलिस की सीआईडी इकाई ने पत्थरबाजी या खतरनाक गतिविधियों में शामिल उन सभी लोगों को पासपोर्ट और सरकारी नौकरी के लिए जरूरी सुरक्षा अनापत्ति पत्र नहीं देने का आदेश दिया है। साथ ही कश्मीर में सीआईडी की विशेष शाखा के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने शनिवार को आदेश जारी किया। इसमें कहा गया कि पासपोर्ट और सरकारी नौकरी अथवा अन्य सरकारी योजनाओं हेतु सत्यापन के दौरान व्यक्ति की कानून व्यवस्था उल्लंघन, पत्थरबाजी के मामलों में और राज्य में सुरक्षा बलों के खिलाफ, साथ ही आपराधिक गतिविधियों में संलिप्तता की विशेष तौर पर जांच की जाएगी। साथ ही आदेश में ये भी कहा गया है कि ऐसे मामलों का मिलान स्थानीय थाने में मौजूद रिकॉर्ड से भी किया जाना चाहिए। वहीं वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने कहा कि इस तरह के सत्यापन के दौरान पुलिस, सुरक्षा बलों और अन्य सुरक्षा एजेंसियों के पास मौजूद डिजिटल सबूतों जैसे कि सीसीटीवी फुटेज, फोटोग्राफ, वीडियो और ऑडियो क्लिप को भी संज्ञान में लिया जाना चाहिए। साथ ही कश्मीर सीआईडी की विशेष शाखा ने एसएसपी ने कहा कि अगर कोई व्यक्ति ऐसे मामलों में संलिप्त पाया जाता है तो उसको सुरक्षा मंजूरी देने से इनकार किया जाना चाहिए। केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा है कि मुस्लिम महिला एक्ट लागू होने के बाद तीन तलाक के मामलों में 80 प्रतिशत की कमी आई है। दरअसल कानून के दो साल पूरे होने पर रविवार को दिल्ली में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें उन्होंने ये बात कही है। बता दें, एक अगस्त 2019 को कानून लागू होने से पहले uttar pradesh में छियासठ हजार से ज्यादा मामले दर्ज थे, जो कानून लागू होने के बाद 221 रह गए हैं। वहीं एक्ट लागू होने के बाद बिहार में उनचास मामले ही दर्ज हुए हैं, जिसके बाद नकवी ने कहा है कि अब तीन तलाक क्रिमिनल एक्ट बन गया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में राम मंदिर का मुद्दा सुलझाया, जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाया और महरम कानून को भी खत्म किया। पैंतीस सौ से ज्यादा मुस्लिम महिलाओं ने बिना महरम के ही हज की यात्रा भी की है। राजस्थान में पहली महिला डीजी बनने वाली नीना सिंह साल उन्नीस सौ नवासी बैच की आईपीएस भी रह चुकी हैं। वो अभी राजस्थान पुलिस मुख्यालय में civil rights and anti human trafficking में अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक एडीजी एडीजी थी। साथ ही अब पदोन्नत होने पर इनको इसी विभाग में डीजी भी लगाया गया है। उनके पति रोहित कुमार सिंह भी सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं। बता दें अभी भी वो दिल्ली में केंद्र सरकार में सेवाएं अपनी दे रहे हैं। साथ ही कोरोना काल में रोहित कुमार सिंह प्रमुख शासन सचिव हेल्थ भी रह चुके हैं। साथ ही साल 2005 में भी पुलिस पदक और इसके बाद अति उत्कृष्ट पुलिस पदक से सम्मानित भी हो चुकी हैं। साथ ही आईपीएस नीना सिंह यूएसए में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर शन एमपीए की डिग्री भी ले चुकी हैं। साथ ही वो मूल रूप से बिहार में पटना की रहने वाली बताई जा रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हुए रुख करेंगे अगली खबर का। मध्य प्रदेश में कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीनेशन का आंकड़ा तीन करोड़ के पार पहुंच चुका है। जी हां, सोमवार को भी प्रदेश में 10 लाख से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगाने का लक्ष्य रखा गया है। ऐसे में भोपाल में गुरुवार को 210 सेंटर वैक्सीनेशन के लिए बनाए गए हैं। यहां सतासी हजार लोगों को टीका लगाने का लक्ष्य भी रखा गया है। साथ ही स्वास्थ्य विभाग के जिला टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर उपेंद्र दुबे ने बताया कि ग्रामीण और शहरी 210 सेंटर पर वैक्सीनेशन होगा। यहां पैंतालीस हजार कोविशील्ड का पहला और दूसरा और करीब बारह हजार कोवैक्सीन का दूसरा डोज लगेगा। साथ ही शहरी सेंटर पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बाद ही वैक्सीन लगवा सकेंगे। हालांकि अभी लोग ऑन साइट कम ही स्लॉट बुक कर रहे हैं। इन सेंटर पर वैक्सीन बचने से पर तीन बजे के बाद ऑन साइट रजिस्ट्रेशन कर वैक्सीन लगाई जाएगी।
और इसके अलावा बता दें कि नगर निगम और एसडीएम क्षेत्र में भी वैक्सीनेशन आयोजित किया गया। साथ ही मध्य प्रदेश में तीन करोड़ बाईस लाख बाईस हजार पाँच सौ बयालीस लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। इनमें से दो करोड़ सत्तर लाख चवालीस हजार आठ सौ बावन लोगों को पहला डोज और जबकि इक्यावन लाख सतहत्तर हजार छह सौ नब्बे लोगों को वैक्सीन का दूसरा डोज लग चुका है। बता दें इनमें 18 से 44 उम्र के एक करोड़ इकहत्तर लाख नब्बे हजार नौ सौ छियासी मरीज शामिल हैं, लोग शामिल हैं। साथ ही 45 से 60 उम्र के इक्यानवे लाख तैंतीस हजार पिचहत्तर लाख लोग शामिल हैं, जिसमें कि बता दें 60 साल की उम्र के ऊपर के लोग अट्ठावन लाख से ज्यादा लोग शामिल हैं जिन्हें वैक्सीन अब तक लग चुकी है। मध्य प्रदेश में नगरीय निकाय और पंचायत चुनाव से पहले सरकार सभी शहरों गांवों में दीनदयाल अंत्योदय समितियों गठित करने जा रही है। इन पर निचले स्तर पर सरकारी योजनाओं का लाभ भी जरूरतमंदों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी दी जाएगी। साथ ही ये ही नहीं, योजनाओं के क्रियान्वयन में गड़बड़ी रोकने और मॉनिटरिंग का अधिकार भी इन्हें दिया जाएगा। साथ ही पार्टी सूत्रों का कहना है कि जिलों में कलेक्टरों और नगर निगम आयुक्त जल्द ही समितियों का गठन कर लिस्ट जारी करेंगे। इसे लेकर रविवार को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के बीच चर्चा हुई। बता दें कि इससे पहले शिवराज सिंह चौहान के तीसरे कार्यकाल के अंतिम साल यानी कि 2018 में ऐसी समितियों का गठन किया गया था और तैयारी भी हुई थी, लेकिन सत्ता हासिल नहीं हो पाई थी। फिर सत्ता में लौटने के बाद अब नगरीय निकाय और पंचायत चुनाव से पहले इनका गठन किया जा रहा है। वहीं मंत्रालय सूत्रों का कहना है कि समिति सदस्यों को सरकार द्वारा अधिकृत भी किया जाएगा। साथ ही इसमें पार्टी की जिला इकाई की अनुशंसा पर ग्राम पंचायत और ब्लॉक स्तर की समितियों के पदाधिकारियों और कलेक्टरों को अधिकृत करेंगे। साथ ही जिला स्तरीय अंत्योदय समिति के अध्यक्ष प्रभारी मंत्री होंगे, जबकि राज्य स्तरीय समिति के अध्यक्ष मुख्यमंत्री होंगे। साथ ही ये समितियां पांच साल तक काम करेंगी और बीजेपी कार्यकर्ता अब अंत्योदय समितियों के जरिए सरकार को सीधे रिपोर्ट कर सकेंगे। साथ ही ग्राम पंचायत, ब्लॉक, जिला, नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत और प्रदेश स्तर तक अंत्योदय समितियां गठित की जा रही है। तो बता दें शिवराज सिंह चौहान की तरफ से ये पहल की जा रही है। एमपी में अब निकाय चुनाव का गेम प्लान जो है वो तैयार किया जा रहा है, समितियों का गठन हो रहा है और ऐसे में योजनाओं में जो गड़बड़ी होती है उसका भी अब पता चल पाएगा। और ऐसे में शिवराज सिंह चौहान की हालांकि 2018 में ही इन समितियों का गठन कर लिया गया था, लेकिन सत्ता में सरकार नहीं आ पाई थी, इसीलिए काम जो है वो रुक गया था। एक बार फिर से अब इन समितियों का गठन किया जा रहा है ताकि निकाय चुनाव का गेम प्लान जो है वो तैयार हो सके और आगे आने वाले समय में जगह जगह, शहर शहर, गांव गांव जाकर निकाय चुनाव के प्रचार प्रसार की तैयारियों को लेकर अब ये समितियां बनाई जा रही हैं। साथ ही ग्राम पंचायत, ब्लॉक, जिला, नगर निगम, नगर पालिका, नगर पंचायत, प्रदेश स्तर तक अंत्योदय समितियां गठित की जा रही हैं। उज्जैन में उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव ने भी कालाबाजारी पर हाथ आजमा लिया है। दरअसल मोहन यादव ने यहां नाना खेड़ा स्टेडियम की खाली जमीन पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्टेडियम का भूमि पूजन करने पहुंचे थे और इस दौरान टावर चौक पर कुछ युवतियों को लठ चलाते उन्होंने देखा। इसके बाद मंत्री खुद को रोक न सके और उन्होंने भी लठ चलाना शुरू कर दिया। बता दें कि करीब पांच मिनट तक मंत्री लठ चलाते हुए नजर आए और कुछ लोगों ने इसका वीडियो भी बना लिया। उज्जैन में बनने वाला स्टेडियम और सिंडिकेट ट्रैक बता दें 20 बीघा जमीन पर बनेगा और यहां फुटबॉल मैदान, लॉन टेनिस कोर्ट और मलखंब अकादमी बनाई जाएगी। साथ ही इसमें आवासीय परिसर भी रहेगा और इसका भूमि पूजन 3 अगस्त को किया जाएगा। साथ ही खेल प्रेमी इस शहर के लिए बड़ी सौगात भी मान रहे हैं। इसे मानने के लिए 3 दिन अलग अलग खेल से जुड़े कार्यक्रम भी किए जाएंगे। साथ ही इसकी शुरुआत रविवार से कर दी गई है और सोमवार को यानी कि आज साइकिल और वाहन रैली निकाली भी जाएगी। वहीं टावर चौराहे पर रविवार को मंत्री मोहन यादव निरीक्षण करने पहुंचे थे। यहां युवतियां सेल्फ डिफेंस में कालाबाजी कलाबाजी कर रही थी। ये देखकर उनके अंदर का कलाकार भी जग उठा, उन्होंने भी लठ चलाना शुरू कर दिया। ये देखकर सभी हैरान रह गए। बता दें कि इससे पहले मोहन यादव तलवारबाजी भी कर चुके हैं। तो बता दें एमपी में मंत्री कलाबाजी करते हुए नजर आए। वीडियो आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरह से मंत्री हाथ में डंडा लेकर कलाबाजी कर रहे हैं। दरअसल एक कार्यक्रम में भूमि पूजन में पहुंचे थे, जहां पर चौराहे पर कुछ युवतियों को उन्होंने कलाबाजी करते हुए देखा, तो ऐसे में वो खुद को रोक नहीं पाए और मंत्री ने खुद ही कलाबाजी करना शुरू कर दिया। हालांकि पांच मिनट तक मंत्री के हाथ में डंडा रहा और उस दौरान पांच मिनट तक मंत्री ने कलाबाजी की। किसी ने वहां पर उनका वीडियो बना लिया। वीडियो काफी वायरल हो रहा है। तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। विक्रम विश्वविद्यालय परिसर में मॉर्निंग और इवनिंग वॉक करने वालों पर विश्वविद्यालय ऑक्सीजन टैक्स लगाने की तैयारी कर रहा है। दरअसल कुलपति का कहना है कि ये टैक्स स्वैच्छिक रहेगा और इसका उद्देश्य विवि परिसर के ऑक्सीजन लेवल को काम कायम रखने के साथ ही उसमें बढ़ोतरी भी करना है। साथ ही एक पौधे से रोज 550 किलोग्राम ऑक्सीजन मिलती है। ऐसे में जबकि एक व्यक्ति एक दिन में 750 किलोग्राम ऑक्सीजन का उपयोग करता है। ऐसे में जरूरी है कि हमें ऑक्सीजन के लेवल को बनाए रखने के और उपाय भी करने होंगे। इसके लिए उन लोगों को भी भागीदार बनाएंगे जो यहाँ रोज पहुंचते हैं। बता दें, परिसर में स्मार्ट विक्रमादित्य के नौ रत्नों के नाम पर भी नौ पर्यावरण संरक्षित क्षेत्र भी विकसित किए जाएंगे। तो बता दें, अब सांस लेने पर भी लोगों को टैक्स देना होगा। विश्वविद्यालय की तरफ से कहा गया है कि इवनिंग वॉक और मॉर्निंग वॉक करने पहुंचने वाले लोगों को अब टैक्स देना होगा। हालांकि ये टैक्स सिर्फ इसलिए होगा ताकि और ऑक्सीजन लेवल जो है वो और अच्छी तरह से हो पाए और लोगों तक ऑक्सीजन अच्छी तरह से पहुंच पाए, इसीलिए इस टैक्स के लागू करने के लिए कहा गया है। मध्य प्रदेश के विंध्य और ग्वालियर चंबल क्षेत्र में लगातार बारिश से नदियां उफान पर हैं। ऐसे में सतना, रीवा और सिंगरौली के कई गांवों में बाढ़ का पानी घुस चुका है। बता दें, रीवा के त्योंथर ब्लॉक के बाढ़ प्रभावित गांवों को खाली भी कराया जा रहा है। यहां से करीब 300 लोगों को राहत कैंप में भेज दिया गया है। साथ ही पार्वती और सिंध के उफान पर होने से भिंड और श्योपुर के कई गांव बाढ़ में घिर चुके हैं। ऐसे में सतना में रपटा पार करते हुए दो लोग बह गए और इनमें से एक को जबकि बचा लिया गया। उधर मौसम विभाग ने ग्वालियर और चंबल संभाग में कहीं-कहीं 24 घंटे में गरज चमक के साथ तेज बारिश होने की संभावना जताई है। वहीं मंदसौर और नीमच में भी भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इसके अलावा बता दें, रीवा, सागर, भोपाल संभागों में भी बारिश की संभावना है और साथ ही सतना और सीधी में भी बारिश की वजह से तराई में बाढ़ की स्थिति पैदा हो गई है। यहाँ से पानी आने की वजह से रीवा सबसे बड़ा ज्यादा प्रभावित क्षेत्र बन चुका है। वहीं शनिवार रात की बात करें तो वहां बकिया बराज के आठ गेट और बीहर बराज के बारह गेट खोले जा चुके हैं। साथ ही अदवा डैम का भी एक गेट खोला गया है, जिससे हालात काफी बेकार हो गए हैं और इससे जिले के कई तराई अंचल में बाढ़ की स्थिति निर्मित हो चुकी है। साथ ही नई गढ़ी बहुती मार्ग, सोहागी बड़ा गांव का मुख्य मार्ग और त्योंथर क्षेत्र के धोबा नाला में भी बाढ़ के हालात पैदा हो चुके हैं। पटेहरा के पास टमस और बेलन नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है। ऐसे में रीवा कलेक्टर इलैया राजा टी और एसपी राकेश कुमार सिंह पूरे जिले में नजर बनाए हुए हैं। साथ ही प्रशासन के निर्देश पर स्थानीय प्रशासन ने तत्काल टेमस और बेलन नदी से लगे गांवों में रहने वाले व्यक्तियों को अलर्ट कर दिया है। साथ ही उनसे कहा गया है कि गांव में होमगार्ड की टीमें भी सभी नालों और पुलों पर मुस्तैद कर दी गई हैं। वहीं सतना, सीधी और सिंगरौली में भी नदी नाले उफान पर होने की वजह से गांव पानी से घिरा हुआ है।
तो बता दें, मध्य प्रदेश के कई जिलों में बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए हैं। लगातार हो रही बारिश की वजह से हालात इतने बुरे हो चुके हैं। कई क्षेत्रों से लोगों को सुरक्षित जगह भी पहुंचाया गया है। 300 से ज्यादा लोगों को रीवा में सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया है। तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरह से पानी का बहाव कितना तेज है। ऐसे में कुछ लोग हैं, दो से तीन लोग बह भी गए हैं, जिनके लिए अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। हालांकि 300 से ज्यादा लोगों को रीवा में अलग सुरक्षित स्थानों पर पहुंचा दिया गया है। कई सारा काफी लोगों को परेशानी हो रही है, जान माल का काफी नुकसान ऐसे में देखने के लिए मिल रहा है। तिहाड़ जेल से रिहा होने के बाद हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और इनेलो प्रमुख ओम प्रकाश चौटाला ने 2024 लोकसभा चुनाव से पहले तीसरे मोर्चे की तैयारी शुरू कर दी है। बता दें, रविवार यानी कि फ्रेंडशिप डे के मौके पर चौटाला ने अपने पुराने मित्र बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लंच पर बुलाया। इस दौरान बंद कमरे में दोनों नेताओं की बंद कमरे में चर्चा भी हुई। सूत्रों की माने तो दोनों के बीच तीसरे मोर्चे पर चर्चा की गई है। वहीं चौटाला तीसरे मोर्चे की अगुवाई नीतीश कुमार से कराना चाह रहे हैं। दरअसल जूनियर बेसिक ट्रेनिंग टीचर भर्ती घोटाले में सजा काट चुके हरियाणा के पांच बार के मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला बीते दिनों जब तिहाड़ जेल से बाहर आए तो जनता दल नेता केसी त्यागी उनसे मिलने के लिए उनके घर पहुंचे थे। उस समय चौटाला की बाजू में फ्रैक्चर था और साथ ही भोजन और बातचीत के करीब दो घंटे में त्यागी ने वहीं फोन पर चौटाला से नीतीश कुमार की बात भी करा दी थी। उसी समय नीतीश कुमार ने चौटाला का भोजन का निमंत्रण स्वीकार कर लिया था। बता दें, नीतीश कुमार और ओम प्रकाश चौटाला ने मुलाकात का दिन भी बहुत सोच समझ कर रखा। रविवार को फ्रेंडशिप डे था और ऐसे में नीतीश कुमार अपने पुराने दोस्त के लिए शॉल लेकर भी पहुंचे थे। नीतीश शॉल उड़ाकर उनका सम्मान करते हुए भी नजर आए तो चौटाला ने भी नीतीश कुमार को अपने हाथों से खाना परोसा। इस मौके पर इनेलो ने के प्रधान महासचिव अभय सिंह चौटाला और उनके बेटे कर्ण चौटाला भी मौजूद रहे। साथ ही नीतीश कुमार की अगुवानी कर्ण ने भी की। साथ ही हालांकि जजपा के रूप में अलग पार्टी बनाने से पहले ये काम दुष्यंत चौटाला किया करते थे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 अगस्त को गुजरात में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के लाभार्थियों के साथ संवाद करेंगे। जानकारी के मुताबिक ये संवाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से होगा। साथ ही पीएमओ ने कहा है कि गरीब कल्याण अन्न योजना के बारे में और जागरूकता पैदा करने के लिए राज्य में एक जन भागीदारी कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी और उप मुख्यमंत्री नितिन पटेल भी उपस्थित रहेंगे। साथ ही प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत आने वाले सभी लाभार्थियों को प्रति व्यक्ति 5 किलोग्राम अतिरिक्त खाद्यान्न दिया जाता है। साथ ही प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कोविड 19 महामारी के दौरान खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए भी लोगों को मुफ्त अनाज उपलब्ध कराती है। बता दें, हाल ही में केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को नवंबर 2021 तक के लिए बढ़ा दिया है। वहीं आने वाले कुछ महीनों में तीसरी लहर की आशंका भी है, जिसको देखते हुए ये फैसला लिया गया है। तो बता दें, गरीब कल्याण अन्न योजना के लाभार्थियों से कल यानी कि 3 अगस्त को प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बातचीत करेंगे और इसे नवंबर 2021 तक बढ़ा भी दिया गया है। पंजाब, Uttarakhand और हिमाचल प्रदेश में आज से स्कूल खुल गए हैं। बता दें, पंजाब में सभी सरकारी और गैर सरकारी स्कूल खोल दिए गए हैं। वहीं शिक्षा मंत्री विजय इंदर सिंगला ने बताया कि स्कूल में सिर्फ उन्हीं शिक्षकों और स्टाफ को प्रवेश मिलेगा जिन्होंने टीके की दोनों खुराक ले ली है। साथ ही बिना अभिभावकों की लिखित सहमति के विद्यार्थियों को स्कूल में प्रवेश नहीं भी दिया जाएगा। साथ ही Uttarakhand की बात करें तो वहां भी 9वीं से 12वीं तक के छात्र छात्राओं के लिए स्कूल खोल दिए गए हैं। शिक्षा सचिव ने निर्देश दिए हैं कि बोर्डिंग और डे बोर्डिंग स्कूलों में आवासीय परिसर में ही निवास करने वाले छात्र छात्राओं और स्कूल स्टाफ को अधिकतम 48 घंटे पहले की आरटीपीसीआर रिपोर्ट भी लानी होगी। इसके बाद ही उन्हें स्कूल में प्रवेश दिया जाएगा। साथ ही बता दें, हिमाचल की बात करें तो हिमाचल में भी आज से 10वीं, 11वीं और 12वीं कक्षा के विद्यार्थियों की ही नियमित कक्षाएं लगेगी। साथ ही 5वीं से 8वीं कक्षा के बच्चों की बात करें तो शिक्षकों से परामर्श लेने के लिए वो स्कूल आ सकेंगे। वहीं पंजाब की बात करें तो वहां भी आज से सभी सरकारी और गैर सरकारी स्कूल खोल दिए गए हैं। शिक्षा मंत्री विजय इंदर सिंगला ने बताया कि स्कूल में सिर्फ वही शिक्षक और अन्य स्टाफ प्रवेश कर पाएंगे जिसने टीके की दोनों खुराकें ले ली हैं। साथ ही बिना अभिभावकों की लिखित सहमति के विद्यार्थियों को स्कूल में प्रवेश की इजाजत नहीं दी जाएगी। बता दें, स्कूलों में साफ सफाई के साथ ही रैंडम सैंपलिंग के लिए अधिकारियों को निर्देशित भी कर दिया गया है।
uttar pradesh में मुहर्रम पर जुलूस निकालने की इजाजत नहीं होगी। बता दें, इसे लेकर यूपी पुलिस ने दिशा निर्देश भी जारी कर दिए हैं और ऐसे में कोरोना संक्रमण की वजह से इस तरह का फैसला लिया गया है। मुहर्रम को लेकर जिलों के पुलिस अधीक्षकों को भी निर्देश दे दिए गए हैं और दिशा निर्देश में कहा गया है कि यातायात किसी भी हाल में बाधित न हो, साथ ही बैरियर और चेक पोस्ट लगाकर संदिग्ध वाहनों की चेकिंग भी की जाएगी। साथ ही गाइडलाइन के मुताबिक मोटर वाहन अधिनियम के नियमों का सख्ती से पालन भी करने की बात कही गई है। इस दौरान जन सुविधाओं और बिजली, पेयजल और साफ सफाई पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। साथ ही डीजीपी ने पुलिस अधीक्षकों को धर्म गुरुओं से संवाद बनाने, सभी महत्वपूर्ण स्थलों की चेकिंग करने, बीट स्तर पर हालातों की समीक्षा कर व्यवस्था बनाने के निर्देश भी दिए गए हैं। वहीं गाइडलाइन के मुताबिक संवेदनशील, सांप्रदायिक और कंटेनमेंट जोन में पर्याप्त संख्या में पुलिस की तैनाती भी की जाएगी। इस दौरान सार्वजनिक स्थलों, बस स्टैंडों, रेलवे स्टेशन समेत धार्मिक स्थानों पर चेकिंग भी की जाएगी। वहीं सघन जांच और तलाशी की व्यवस्था के लिए स्वान दल, आतंकवादी निरोधक दस्ता और बम निरोधक दस्ते की तैनाती भी सुनिश्चित करने की बात कही गई है। देश की राजधानी दिल्ली में बारिश का दौर लगातार जारी है और इस बीच कई स्थानों पर जलजमाव भी हो गया है। लोक निर्माण विभाग के अनुसार Yamuna Bazar, Khanpur, Rohtak road, Lodhi road, Azadpur underpass, Zakhira underpass, Shaktinagar underpass, Karadi, Sagarpur में भारी जलजमाव हो चुका है। वहीं मंगोलपुरी में बारिश के बाद सड़क का एक हिस्सा धंस गया, जिससे इलाके में यातायात बाधित हो गया है। इस बीच यमुना में जलस्तर फिर से बढ़ने लगा है और रविवार को यमुना के डूबने वाले क्षेत्रों से पिछले कुछ दिनों में सौ से ज्यादा परिवारों को ऊंचाई वाले इलाकों में पहुंचा दिया गया है। ऐसे में नदी के तटीय इलाकों में भारी बारिश की वजह से शुक्रवार को जलस्तर खतरे के निशान यानी कि दो सौ पाँच दशमलव तीन तीन मीटर को पार कर गया था। हालांकि शनिवार शाम को जलस्तर घटकर दो सौ चार दशमलव आठ नौ मीटर हो गया था। वहीं दिल्ली के लिए जुलाई का महीना मौसम की दृष्टि से बहुत ही अजीबो-गरीब रहा है, क्योंकि इस महीने में पांच दिन लू भी चली, जो दो हज़ार बारह के बाद से अधिकतम रही है। इसके अलावा मानसून भी दो सप्ताह की देरी से पहुंचा, जो असामान्य है और लगभग दो दशकों के रिकॉर्ड को तोड़ने वाली मूसलाधार बारिश इस समय दिल्ली में हो रही है।
6 अगस्त को दिल्ली वालों को बड़ी सौगात मिलने जा रही है। जी हां, ग्रे लाइन के नजफगढ़ ढांस बस स्टैंड और पिंक लाइन के त्रिलोकपुरी मयूर विहार पॉकेट कॉरिडोर पर सफर शुरू होने जा रहा है। अब इन दोनों ही प्रोजेक्ट का केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल उद्घाटन करेंगे। साथ ही बता दें, कोरोना की वजह से वर्चुअल अंदाज में ही ये समारोह आयोजित किया जाएगा और डीएमआरसी की तरफ से जानकारी दी गई है कि समारोह जरूर 6 अगस्त को हो रहा है, लेकिन यात्रियों के लिए मेट्रो सेवाएं उसी दिन दोपहर 3 बजे से शुरू कर दी जाएंगी। ऐसे में दिल्ली वालों को इस सौगात के लिए ज्यादा लंबा इंतजार अब नहीं करना पड़ेगा। वहीं इसके उद्घाटन के बाद ही दिल्ली मेट्रो का भी बड़े स्तर पर विस्तार हो जाएगा। बता दें, अब दिल्ली मेट्रो में नेटवर्क में कुल 286 स्टेशन हो गए हैं। वहीं ये 390 किलोमीटर लंबा भी हो चुका है। तो ऐसे में 6 अगस्त को दिल्ली के लोगों को ये बड़ी सौगात मिलने वाली है। ग्रे लाइन का उद्घाटन मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की तरफ से किया जाएगा और उसी दिन से इस लाइन पर यात्रा भी लोग कर सकेंगे। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.